छिंदवाड़ा क्षेत्र के जो दिग्गज नेता हैं, कमलनाथ के बेहद करीबी हैं, Deepak Saxena अपने काफिले के साथ 250 गाड़ी के साथ वो भोपाल पहुंच गए हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से ये 2000 से अधिक कार्यकर्ता उनके साथ हैं। यानी कि एक मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा हाई प्रोफाइल सीट है जहां पर बड़ा झटका कांग्रेस को लगने जा रहा है। इससे पहले मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ अभी तमाम वो कार्यकर्ता कांग्रेस के जो अब Deepak Saxena के साथ भोपाल में भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे। और मुख्यमंत्री बी डी शर्मा, तमाम जो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं उनके आ, इन Deepak Saxena सहित तो तमाम कार्यकर्ताओं को भाजपा में शामिल करेंगे। आज आप भाजपा में शामिल होना है?
जी जी।
अच्छा, सब छिंदवाड़ा से ही आए?
जी, सब छिंदवाड़ा से, छिंदवाड़ा जिले के भी लोग हैं उसमें।
अच्छा अच्छा, बताया जाए दो हजार से अधिक लोग हैं।
जी, 2000 से ज़्यादा लोग हैं।
अच्छा, पूरे कांग्रेस के लोग हैं?
पूरे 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 कांग्रेस के लोग हैं।
अभी बहुत से हज़ार पाँच सौ लोग भोपाल पहुंच चुके हैं। से प्रदेश कौन
अच्छा, तो सर ये अचानक इस तरह से कांग्रेस से बीजेपी में जाना?
अभी नई जो लीडरशिप छिंदवाड़े में डेवलप हो रही है वो कार्यकर्ताओं को बहुत उपेक्षित कर रही है।
अच्छा,
उसके कारण कार्यकर्ता नाराज हैं, किसी कोई काम ही नहीं हो रहे हैं। और नकुलनाथ जी की टीम जो बनी है वो किसी कार्यकर्ता को महत्व नहीं देती और सभी लोग जो मिलके रहते Deepak Saxena जी के साथ चल रहे हैं और सब मिलके रहते हैं, वो सबका काम कर रहे हैं और पूरी कांग्रेस को लेके चलते थे। जब से उनको उपेक्षित किया गया है, कार्यकर्ता छिंदवाड़े का बहुत नाराज है।
आपके युवा लीडर प्रदेश अध्यक्ष बने जीतू पटवारी, उनके मार्गदर्शन में प्रदेश चल रहा है, तो क्या वो छिंदवाड़ा क्षेत्र में संभाल नहीं पा रहा है क्या?
छिंदवाड़े की नेतृत्व ऐसा है कि साहब उसमें बड़े नेता लोग हैं, उनका ही चलता रहा। जीतू पटवारी छिंदवाड़े में कुछ भी नहीं कर सकते, एक नियुक्ति भी नहीं कर सकते। और इसलिए छिंदवाड़े में नई नियुक्तियां, नए युवा लोगों को आगे बढ़ना जरूरी है। चुनमुन।
हाँ, प्रदेश अध्यक्ष
जीतू पटवारी जी का हमारे छिंदवाड़ा में कोई वर्चस्व नहीं है, उनका वहाँ पे कुछ है नहीं। पहले से न, कमलनाथ जी नेतागिरी करते आए हैं और Deepak Saxena जी करते आए हैं, उनके हनुमान कहलाते हैं छिंदवाड़ा में। तो Deepak Saxena जी के पीछे पूरा जिला हमारा जो है वो नेतागिरी करता था। भाई साहब जब दिल्ली चल जाते थे तो यहाँ पे छिंदवाड़ा में Deepak Saxena ही एकमात्र ऐसे लीडर थे जो लोगों के काम करते थे जिले के, जो छिंदवाड़ा जिला है। तो Deepak Saxena जी के पीछे जो आज जनमत आया है, ये जनमत दिखाता है कि Deepak Saxena जी कमलनाथ जी के लिए क्या थे और Deepak Saxena जी ने जनता के लिए क्या की है।
तो ये तमाम लोग आए हुए हैं, 2000 से अधिक कार्यकर्ता हैं जो कांग्रेस के छिंदवाड़ा क्षेत्र के हैं और जो अब बीजेपी में शामिल होने जा रहे हैं। यानी कि किस तरह से मध्य प्रदेश में बीजेपी में ये बताया जा रहा है कि पचास हजार से अधिक अभी तक कांग्रेस के लोग शामिल हो गए हैं। और जिस तरह से कल भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है, जो भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है कि एक लाख कार्यकर्ता प्रदेश भर में हम जोड़ेंगे, इससे पहले ही आपको छिंदवाड़ा से बड़ा, बड़ा जो कांग्रेस के बड़े लोग हैं वो शामिल होते हुए दिखाई दे रहा है। कैमरामैन हुमायूं देशमुख के साथ ABP NEWS के लिए भोपाल से नितिन ठाकुर।